Hey everyone, welcome back to my channel. तो गाइस आज की इस Video में बात करेंगे Arto के वाटर कलर पेपर्स के बारे में, जो कि यहाँ पे है मेरे पास कुछ वैरायटीज, मतलब सारे वैरायटीज़ के मिल जाते हैं इसमें आपको, जो कि मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और कुछ मेरे पास नए भी आए हैं, वो भी ट्राई करेंगे। तो चलो पहले एक बार दिखा देता हूँ कौन कौन से हैं, उसके बाद बात करते हैं। सो ये कुछ Arto के वाटर कलर पेपर्स हैं मेरे पास, जो कि ए फाइव साइज़ में है, A4 में है, नीचे ए थ्री में भी हैं और इससे बड़े मिल जाते हैं, ए वन, ए वन से बड़े मिल जाते हैं। तो ये है मेरे पास 100% cellulose cold pressed A five size, 100% cotton cold pressed, ये था 100% सेलुलोज, ये 100% Cotton, 25% Cotton और 25% Cotton. ये 300 GSM में था, ये 200 GSM में था। सो ये आपको 200 GSM और 300 GSM दोनों मिल जाएंगे। और जो A4 size का है वो भी सेम ही है, 25% Cotton, 100% Cotton, और सेम ही आपको ए थ्री साइज़ में मिल जाते हैं। जैसे कि ये देखो, ये 100% सेलुलोज है, 100% Cotton में मिल जाता है आपको ये, और 25% Cotton में मिल जाता है। और इसमें आपको Hot Pressed भी मिल जाते हैं। जिन लोगों को नहीं पता, ये थोड़ा कंफ्यूजिंग सा लग रहा होगा, hot pressed, cold pressed, 100% cellulose, 100% cotton, 25% cotton, ये क्या होता है? तो थोड़ा ईजिली समझाने की कोशिश करता हूँ। जो Hot Pressed होते हैं ना, वो बिल्कुल स्मूथ होते हैं, Cold Pressed रफ रफ होते हैं, मीडियम सरफेस, और एक तो बिल्कुल रफ भी आता है। और इसमें Cotton होता है, 25% होता है किसी में, किसी में बिल्कुल भी नहीं होता, और किसी में 100% होता है। सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव आपको वो मिलेगा जिसमें 100% Cotton होगा और उसमें आप काम काफ़ी अच्छे से कर पाओगे। बट हर क्वालिटी के पेपर का अलग फ़ायदा है, जैसे कि जो स्मूथ है उसमें आप जल्दी जल्दी काम नहीं कर सकते, उसमें आप आराम आराम से काम करोगे। आप अगर पास से भी देखोगे तो बिल्कुल रियलिस्टिक लगेगा। बट जो रफ है उसमें आप जल्दी जल्दी काम कर सकते हो, वेट एंड वेट टेक्निक का यूज़ कर सकते हो। तो ना Arto में आपको सारी वैरायटीज मिल जाएंगी। अगर आपको ट्राई करना है ना तो आप एक एक पैक सबका ले लो, 25% cotton, 100% cotton, cold pressed, hot pressed, और भी मतलब बहुत सारी वैरायटीज आती है। और इवन साइज भी आपको बड़े से बड़े साइज मिल जाएंगे इसमें, ठीक है। अगर आप बिगिनर हो, आपको प्रैक्टिस करनी है तो आप हर क्वालिटी के ले सकते हो। जैसे कि आप सबको पता है कि मैं जल्दी जल्दी काम नहीं करता हूँ, मैं बिल्कुल आराम आराम से बनाता हूँ, तो मेरे को Hot Pressed पेपर ज़्यादा पसंद है। तो जो ड्राइंग्स मैंने बनाई है ना इन पेपर के ऊपर, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। सो बेसिकली Hot Pressed और Cold Pressed में क्या डिफरेंस होता है, टेक्सचर का बेसिक डिफरेंस होता है। जैसे कि ये देखो, ये है मेरे पास बिल्कुल स्मूथ पेपर जो कि है Hot Pressed, और ये है Cold Pressed. आपको मैं थोड़ी पास से दिखाता हूँ। तो ये देखो, पेपर में आपको टेक्सचर दिख रहे होंगे, बट जो ये पेपर है ये बिल्कुल स्मूथ है। ये देखो, आपको बिल्कुल आराम आराम से काम करना पड़ता है इस पेपर के ऊपर। बट इस पेपर के ऊपर आप wet and wet technique use कर सकते हैं। कोई आपको जल्दी जल्दी पेंटिंग बनानी है तो वो आप इस पर कर सकते हैं, बट इस पर नहीं कर सकते because जल्दी ही कलर सूख जाता है इस पर। और ये मेरे पास है नॉर्मल कार्ट्रिज पेपर। तो वाटर कलर के लिए मैं आपको इस तरह का पेपर कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि आप देख सकते हैं क्या हाल हुए हैं इसके। और इस पर बनाने में भी बहुत दिक्कत आती है। स्टार्टिंग में तो कलर लगते हैं, फिर आपको बार बार डार्क करना पड़ता है। और पीछे से देखो क्या हाल हो गया पेपर के, ये देखो पूरा मुड़ सा गया है। बट इस पेपर में ऐसा नहीं होता है।
ये देखो बिल्कुल बिल्कुल सही है और काफ़ी इजीली आप इस तरह के रिजल्ट ऑप्ट कर सकते हैं, काफ़ी रियलिस्टिक। सो चलो अब ये Cold Pressed पेपर यूज़ करते हैं, रफ वाला। सो अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ ए थ्री साइज़ का Cold Pressed पेपर, तो इसको यूज़ करता हूँ मैं कंप्लीट। जल्दी जल्दी बनाते हैं पोर्ट्रेट, उसके बाद बात करते हैं। सो ये कुछ इस तरह से बनाया मैंने, जल्दी जल्दी बनाया है। तो देख लो पेपर का टेक्सचर क्लियरली दिख रहा है, अगर आप पास से देखोगे तो। Hot Pressed है उसमें आपको पेपर का टेक्सचर नहीं दिखेगा, बिल्कुल आपका स्किन का टेक्सचर दिखेगा जैसा आप बनाओगे। तो ऐसे रिजल्ट मैंने ऑब्जर्व किया कि इस तरह के पेपर मुझे नहीं मिल रहे थे। तो वो अपनी अपनी रिक्वायरमेंट होती है, अपना अपना पसंद होती है। मेरे को तो इस तरह का पसंद है, बट इस तरह का काम जल्दी जल्दी नहीं हो सकता। तो जल्दी जल्दी बनाना है तो आप इस तरह के पेपर के ऊपर बना सकते हैं। वैसे वाटर कलर के लिए ज़्यादातर यही पेपर यूज़ होता है और इसी तरह के रिजल्ट होते हैं। देखो ट्रांसपेरेंसी दिख रही है, बट आपको इसमें नहीं दिख रही होगी इतनी ट्रांसपेरेंसी। तो beginners को मैं रिकमेंड करूँगा आप यही पेपर यूज़ करो। तो ये सभी पेपर आपको अमेज़न पे मिल जाएंगे, आपको जो भी चाहिए आप ले सकते हो, जिस तरह की आपको रिक्वायरमेंट हो, जो भी साइज़ में आपको चाहिए हो मिल जाएगा अमेज़न पे। बाकी आने वाली वीडियोज़ में बिल्कुल अच्छे से बता दूंगा मैं आपको कि Cold Pressed पे किस तरह से रिजल्ट मिलते हैं। एक ही पेंटिंग बनाएंगे डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटी के पेपर पे और देखेंगे कैसे रिजल्ट मिले, कितना टाइम लगा। इस Video में बस मैंने आपको पेपर बताए कि इस ब्रांड के हैं और सारे आपको मिल जाते हैं वैरायटीज़। जो भी पसंद आए आपको आप यूज़ कर लेना। जैसे कि मैंने आपको बताया मेरे को तो Hot Pressed पसंद है। सो I hope आपको ये Video पसंद आएगी। Video पसंद है तो Video को लाइक कर देना एंड चैनल पे नए हो तो subscribe कर देना। और अब हम गाँव जाने वाले हैं तो वहाँ पे लैंडस्केप्स वगैरह बनाएंगे पहाड़ों के, तो वो उसके लिए पेपर यूज़ करेंगे। सो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए do practice, do improve, take care and thank you so much for watching.